दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में और आज मैं बात करने वाला हूँ एक अलग सेक्टर के बारे में। हमने लिकर सेक्टर की बात की, हमने रियल एस्टेट की बात की, हमने आईटी की बात की, मेटल की बात की, फार्मा की बात की, बैंकिंग की बात की। आज मैं बात करने वाला हूँ सिर्फ और सिर्फ मोनोपोली स्टॉक की भी हमने बात कर ली, लेकिन मैं आज बात करने वाला हूँ डिफेंस सेक्टर के बारे में। दिक्कत ये है दोस्तों कि पूरी दुनिया ये कह रही कि डिफेंस सेक्टर पे हम बुलिश है, एक स्टेटमेंट आ जाता है और फिर 10-20% की रैली आ जाती है, लेकिन कोई भी ये नहीं बताता कि सही प्राइस क्या हो गया अगर यहाँ से हम गिरते तो, क्योंकि यहाँ से अगर डिफेंस सेक्टर में कोई गिरावट आती है तो फिर उसको एक्यूमुलेट करना बहुत ज़रूरी है, उस डिप को बाय करना बहुत ज़रूरी है अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है। कई सारे स्टॉक्स है मेरे पास जो मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में भी है और उनके बारे में आज मैं बताऊंगा, उनको कहाँ बाय करना है, उनका क्या टारगेट होगा, कौन सा वो सपोर्ट होगा, कौन सा पहला टारगेट होगा, दूसरा टारगेट होगा, सब कुछ चार्ट पे बताऊंगा। कौन से स्टॉक है जो मुझे लगता है कि तगड़ा ऑर्डर बुक होने के बावजूद भी अभी ओवर वैल्यूड है। दोस्तों एक बात समझ लो कि अगर आपको गोल्ड 10 ग्राम 2 लाख में मिल रहा है तो आप बाय नहीं करोगे, लेकिन अगर वही गोल्ड आपको 10 ग्राम पचास हज़ार में मिल रहा है तो आप बाय करोगे। तो वो जो पचास हज़ार का प्राइस है वो है फेयर प्राइस, या फिर मैं कहूँ बहुत सस्ता प्राइस। सत्तर हज़ार का अभी रेट चल रहा है, लेकिन अगर आपको कोई 2 लाख में दे रहा है तो आप उसे बाय नहीं करोगे। हालांकि गोल्ड बहुत अच्छा है लॉन्ग टर्म के लिए, आप जानते हो। तो ये होता है वैल्यूएशन। अगर आपको ये समझ गया कि फेयर प्राइस क्या है, थोड़ा सा उसके लिए सेंस यूज़ करना है और डिप में उसे बाय करना है। और जब आप डिप में बाय करोगे तब आपको रिस्क रिवॉर्ड अच्छा मिलेगा, वरना आपका पैसा अच्छे स्टॉक में लॉक हो जाएगा। जैसे हमने H D F C bank देखा है, बजाज फाइनेंस देखा है, रिलायंस देखा है, टी सी एस देखा है, मारुति देखा है, कई सारे स्टॉक्स है। दीपक नाइट्रेट पिछले 2 साल से कंसोलिडेशन में अब जाके ब्रेकआउट दिए। तो कई सारे ऐसे स्टॉक है, अच्छे अच्छे स्टॉक है, लेकिन जो कंसोलिडेशन में फंसे हुए हैं। अगर आप वहाँ पे पैसा डालोगे तो आपका पैसा सेफ रहेगा लेकिन लॉक हो जाएगा। विदाउट वेस्टिंग टाइम बात करते हैं। सबसे पहले बात, अगर आपने Telegram channel पे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। ये एक ऑफर है आपके लिए, बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहे हैं। अगर आप चाहते अभी आप ज्वाइन नहीं कर सकते तो आप रजिस्टर कर सकते हैं फ्री में और इस ग्रुप को, इस कॉल्स को देख सकते हैं। कुछ कॉल्स मैंने रिसेंटली दिए थे, उसमें से एक है हमारा हीरो और ज़ीरो, ये रहा। दो हीरो ज़ीरो मैंने दिए थे। एक सेंसेक्स का मैंने पी दिया था 175 पे, जो चला गया था 410 पे, और ये थर्सडे को मैंने निफ्टी का सी दिया था 95, यहाँ पे 170 लिखा हुआ है लेकिन ये चला गया था 200 तक। और उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं तो सेंसेक्स का जो पी है, जहाँ पे मैंने पर्सनली भी बहुत ज़्यादा पैसा कमाया, ये वाला जो मैंने दिया था 240 पे, ये चला गया था नीचे 180 190 पे। इसका कोई एसएल नहीं है और मैंने ये कहा था कि इनफ चांस मिलेगा बाय करने के लिए, और ये चला गया था 510 पे, 510, तो मोर देन डबल एक ही दिन में। और ये काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल होता है, काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता है, इसलिए मैं ये कहता हूँ कि थोड़ा कैपिटल जो है वो लिमिटेड यूज़ करो। और ऑलरेडी कुछ स्टॉक, कुछ स्टॉक्स है, कुछ ट्रेड्स है जहाँ पे हमने प्रॉफिट भी कमाया। तो आज मैं बात करूंगा, सबसे पहले शुरुआत में करूंगा निफ्टी के साथ, लेकिन उसके पहले Telegram channel को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए। और सबसे पहली बात, जो पुराने स्टॉक्स मैंने दिए थे उसमें से आई एक्स है, 181 पे उनका थोड़ा सा एक रिकैप लेते हैं आधे मिनट में। 181 पे अभी स्टॉक से अभी के लिए इसको बाय मत कीजिए, कहीं पे भी 170 175 पे मिलता है, थोड़ा सा डीप, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा deep, it will be very good price, 2-3% का डीप शायद आएगा और उसके बाद ये ब्रेकआउट शायद रिटेस्ट भी हो सकता है, लेकिन 160 किसी भी हालत में ब्रेक नहीं होना चाहिए। ये ब्रेकआउट के कैंडल का लो है, अगर ये ब्रेक हो जाता है तो फिर आई एक्स में फिर से वही कंसोलिडेशन शुरू हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे ये 163, 162 का लेवल आपको दिख रहा है, ये ब्रेक नहीं होना चाहिए। उसके बाद आता है हिंदुस्तान, हिंदुस्तान पेट्रोलियम, और यहाँ पे ये जो दिख रहा है आपको रेड कैंडल, ये एक्चुअली में गिरावट नहीं है, ये स्टॉक जो है, ये स्टॉक इसका बोनस इशू हुआ है और ये स्टॉक आ गया है 355 पे, 340 पे सॉरी। दोस्तों जैसे ही स्टॉक का प्राइस स्प्लिट होता है वन इस टू टू पे, तब ये स्टॉक का प्राइस था अराउंड 570, 550 के आसपास, लेकिन आपको प्राइस मिला है वन इस टू में 330 के आसपास। तो आप समझ सकते हैं कि आपको जो प्राइस मिला है वो ज़्यादा मिला है। 600 का स्टॉक अगर स्प्लिट होता है तो वो जो प्राइस मिलता है वो आपको मिला हुआ है यहाँ पे, तो it's a very good advantage और मेरे हिसाब से ये डेफिनेटली बाय बनता है। पोल एंड फ्लैग का पैटर्न जो है वो अभी भी इंटैक्ट है, ये चार्ट अपडेट हो जाएगा उसके बाद हम इसकी बात करेंगे। बेल और एच एल को मैं फिलहाल वॉच वॉच लिस्ट में रख रहा हूँ क्योंकि मुझे इन पे बात करनी है। शुरुआत करेंगे निफ्टी के साथ। निफ्टी में अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो मैंने एक मैसेज डाला हुआ था, ये मैंने वेनसडे को डाला हुआ है और आप इसे मंडे से ऑब्जर्व करना है और आप मुझे बताना है कि मैं सही, सही हूँ या गलत। अभी इसी वक्त मैं आपसे दोबारा कह रहा हूँ, मेरा ये मानना है कि मंडे से लेके अगले एक वीक तक मार्केट में कंसोलिडेशन या फिर करेक्शन आ सकता है। मैं करेक्शन कह रहा हूँ, फॉल नहीं कह रहा हूँ, मैं बड़े गिरावट की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एक करेक्शन की बात कर रहा हूँ। प्रॉफिट बुकिंग, जो वीक हैंड्स होते हैं वो शायद निकल जाएंगे, कोई बड़े हैंड्स होंगे जिन्होंने लोअर प्राइस पे बाय किया है, थोड़ा सा पार्शियल प्रॉफिट बुक करेंगे, इट्स नॉट बैड थिंग. लेकिन अगर आप यहाँ पे अभी देखोगे तो मैंने यहाँ पे एक लेवल दिया हुआ है कि तेईस दो सौ अगर टूटता है तो बाईस आठ सौ, बाईस चार सौ पचास पे जाएंगे। मेरी बात याद रखना दोस्तों, बाईस चार सौ पचास अगर निफ्टी में आपको दिखता है कहीं पे भी, it's a very very good price to buy. अगर आपको यहाँ पे कोई भी प्राइस मिलता है तो अच्छे स्टॉक्स में आपको बाइंग करनी है। दूसरा, ये करेक्शन होगा जहाँ पे बहुत अच्छा मौका होगा बाइंग करने का। अगर आपने इस यहाँ पे बाइंग मिस कर दी तो मैं ये कहूँगा कि ज़्यादा बुरा तो नहीं होगा, स्टॉक्स फिर से रनर अप ले लेंगे, लेकिन आपको वो रिवॉर्ड नहीं मिलेगा जो मिलना चाहिए। तो ये एक मौका है आपके पास बाइंग करने के लिए। कई सारे पीएसयू स्टॉक्स है, उसमें माझगांव डॉक है, उसमें बेल है, उसमें एचएएल है, उसमें आ, कई सारे स्टॉक्स है, बीएचईएल भी है, सेल है, और भी सारे स्टॉक्स है। लेकिन ये सारे स्टॉक्स इतना रनअप दे चुके हैं पीएसयू में कि यहाँ पे आप ओएनजीसी है, यहाँ पे एक करेक्शन ड्यू है, क्योंकि कोई भी स्टॉक अगर डबल होता है या फिर 2.5 टाइम्स हो जाता है तो उसमें फोर्टी थर्टी परसेंट तक का करेक्शन भी आ जाता है। तो वो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा आपके पास बाइंग करने के लिए। और मैं दोबारा कह रहा हूँ, यहाँ पे मैंने लिखा भी है कि ये करेक्शन होगा, फॉल नहीं होगा। मैं मंडे से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मार्केट में करेक्शन के लिए। ये ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी भी नहीं होगी क्योंकि ये मार्केट बहुत ज़्यादा वोलाटाइल होगा, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे कहाँ पे ट्रेड लेना है कहाँ पे नहीं लेना है। लेकिन याद रहे यहाँ पे आपको एग्रेसिवली लॉन्ग नहीं जाना है, ये आपको याद रखना है। और ये मैं बहुत रिस्पॉन्सिबली कह रहा हूँ। सबसे पहली बात अगर मैं बात करूँ तो ये वीकली चार्ट है हमारे सामने, और वीकली चार्ट में अगर आप देखोगे तो ये देखिए, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। पहला जो कैंडल बना हुआ है ये तीन जून का, ये है ऑलमोस्ट एक ड्रैगन फ्लाई डोजी बना हुआ है। आप इसे हैंगिंग मैन भी कह सकते हैं, लेकिन इसका बॉडी थोड़ा छोटा है। उसके बाद जो कैंडल बना हुआ है वो एक स्पिनिंग टॉप कैंडल है दस जून का। और अभी इस वीक में जो कैंडल बना हुआ है वो भी एक डोजी कैंडल है। जब भी हम बुलिश ट्रेंड में होते हैं तो इस तरह के कैंडल नहीं बनते। जब हम बुलिश ट्रेंड में होते हैं और जब एग्जॉस्ट हो जाते हैं तब इस तरह के कैंडल बनते। तो हो सकता है यहाँ से हम बाईस आठ सौ तक आ सकते हैं, या फिर हो सकता है बाईस चार सौ पचास तक भी आ जाए, और तब तक ये जो वीकली ट्वेंटी एम है ये यहाँ तक आ जाएगा, तो हम उसको हिट करके दोबारा यहाँ से ऊपर जा सकते हैं। तो ये एक मौका होगा आपके पास बाइंग करने का। और मैं आपको बता दूं यहाँ से हम ट्रेड लाइन के थोड़ा बाहर भी जा चुके, तो उस रेजिस्टेंस के आसपास है, हो सकता है थोड़ा सा नीचे भी आ जाए। तो नीचे आने के चांसेस ज़्यादा है, करेक्शन आ सकता है। और बाईस चार सौ पचास यानी हज़ार पॉइंट की गिरावट शायद ना आए, लेकिन हो सकता है दो सौ, तीन सौ, चार सौ पॉइंट की गिरावट आ जाए। हो सकता है तेईस दो सौ का हम तोड़े ना और वहाँ से बाउंस बैक ले ले। तो मैं ये वेदर की तरह प्रेडिक्ट नहीं करूँगा कि कल बारिश होगी, कल बरसात हो नहीं होगी, ये होगा। मैं सिर्फ आपको लेवल्स दूंगा, आपका काम है लेवल्स देखना, और मार्केट का काम है कि हमें दिखाना कि वो कहाँ जा रहा है। हम उसे प्रेडिक्ट नहीं करेंगे, लेकिन एक चीज़ कंफर्म है, यहाँ पे एग्रेसिवली लॉन्ग नहीं जाना है। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा कैपिटल है तो अभी इन्फ्यूज़ मत कीजिए, डिस्काउंट मिल सकता है आपको। और हो सकता है कि मार्केट में गिरावट ना आए, लेकिन बाकी स्टॉक्स में गिरावट आ सकती है। थोड़ा सा सेक्टर बाइंग होगी, अभी बैंक, उसके बाद आईटी, उसके बाद फार्मा, उसके बाद डिफेंस, तो ये एक पॉसिबिलिटी है। बैंकिंग में भी मुझे यही पॉसिबिलिटी दिखती है। अगर आप इसके कैंडल्स को देखेंगे तो ये जो कैंडल है ये परफेक्ट हैंगिंग मैन है, इससे बेहतर कैंडल नहीं हो सकता। ये एक टेक्स्ट बुक कैंडल है। उसके बाद जो ये बाइंग आई है ना, ये एक अच्छा कैंडल है कंपेयर टू निफ्टी। तो हो सकता है कि निफ्टी में बैंक में अपसाइड आ जाए और निफ्टी में थोड़ी सी गिरावट आ जाए, और वहाँ पे जो पैसा आएगा वो एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर में जाएगा, तो निफ्टी और निफ्टी बैंक में ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी। तो फिलहाल निफ्टी बैंक में अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो एक सपोर्ट जोन है फिफ्टी वन थाउजेंड पे। अब ट्रेडिंग कहाँ पे करना है? ट्रेडिंग यहाँ पे तेईस दो सौ के आसपास आपको नज़र रखना है। अगर तेईस दो सौ टूटता है, सबसे पहला इमीडिएट मेरा लेवल है, इमीडिएट लेवल तेईस चार सौ सत्तर का।
कहीं पे भी तेईस चार सौ सत्तर में अगर गिरावट आती है तो आप इसको बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं निफ्टी में, सॉरी, और उसके बाद आपका टारगेट होगा तेईस तीन सौ, तेईस दो सौ। या फिर अगर वहाँ पे कोई हैमर कैंडल बनता है नीचे की तरफ या फिर कोई एक बुलिश कैंडल बनता है तो उसका लो को स्टॉप लॉस पकड़ के आप दोबारा बाय कर सकते हैं। सौ दो सौ पॉइंट का एक बाउंस भी आ सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पे बाउंस के लिए प्ले करना ज़्यादा रिस्की होगा अगर यहाँ पे इस तरह के कैंडल बन रहे तो। लेकिन तेईस चार सौ सत्तर का मेरा लेवल है निफ्टी में, और bank nifty में मेरा लेवल है fifty one thousand four fifty पहला, और दूसरा है फिफ्टी वन थाउजेंड। ये दोनों सेल साइड के कॉल है। ऊपर की तरफ इट्स ए ईजी गेस कि जो इस वीक में हमने हाई लगाया फिफ्टी टू थाउजेंड पे, अगर वो ब्रेक हो जाता है तो बैंकिंग में एक ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिलेगी। तो बैंकिंग में आसान काम है, निफ्टी में आपको ध्यान रखना है क्योंकि निफ्टी में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होगी। सो ये दोनों इंडेक्स है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ पीएसयू के बारे में तो मैं ऑलरेडी इसके बारे में बात कर चुका हूँ ज़्यादा, सिर्फ आपके सामने चार्ट रख देता हूँ। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो ऑलरेडी एक ब्रेकआउट आ चुका है, थोड़ा सा हम कंसोलिडेट भी कर रहे हैं इस जोन में, और ये जो कंसोलिडेशन है अगर ये ख़त्म हो जाता है तो ये हम आठ हज़ार के ऊपर चले जाएंगे, या फिर नीचे की तरफ जो सपोर्ट आता है वो आता है सात हज़ार दो सौ का। मेरा ये मानना है कि हम सात हज़ार को एक बार टच कर सकते हैं, सेवन थाउजेंड को, जैसे हमने इस कैंडल में टच किया था, ये जो बड़ा आपको स्पाइक दिख रहा है ये वाला कैंडल। उसके बाद डाउ जोन्स की अगर मैं बात करूँ तो पूरी दुनिया जब बेरिश थी तब मैंने सिर्फ ये दो लाइन ड्रॉ किया था। ये दो लाइन जो आप देखोगे, ये जो दो ब्लैक लाइन की मैं बात कर रहा हूँ, जो मैंने ड्रॉ किया था और यहीं से हमने सपोर्ट लिया था पंद्रह अप्रैल को। उसके बाद हमने पहला ब्लैक लाइन ही नहीं तोड़ा है। दोस्तों यूएस मार्केट में कंपैरेटिवली ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, ज़्यादा अपसाइड आपको दिख सकती है और उसका असर सीधा आईटी स्टॉक्स पे भी पड़ेगा। तो आईटी में अच्छा खासा ट्रिगर मिला है, अच्छा खासा बाइंग आपको मिल सकता है और मेरे हिसाब से यूएस में अभी के लिए एक रिवर्सल आ सकता है, यहाँ से हम ऊपर जा सकते हैं डाउ जोन्स में। सबसे पहला इमीडिएट रेजिस्टेंस है फोर्टी थाउजेंड का। अगर फोर्टी थाउजेंड कहीं पे भी ब्रेक होता है तो यहाँ पे एक बड़ी अपसाइड आ सकती है फोर्टी टू फोर्टी थ्री थाउजेंड की। यानी यहाँ से अगर हम ऊपर जाते हैं यूएस मार्केट में तो ऑब्वियसली आईटी के लिए एक सेंटीमेंट बढ़ेगा और आईटी स्टॉक्स यहाँ से बीस तीस परसेंट तक का अपसाइड दे सकते हैं। मेरा फेवरेट आईटी स्टॉक मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूँ, परसिस्टेंट है, कोफोर्ज है, सोनाटा सॉफ्टवेयर है और केपीआईटी है, बहुत सारे स्टॉक्स है। आप उनमें से कोई भी दो तीन स्टॉक, इन्फोसिस है, कोई भी स्टॉक आप पकड़ के उसको होल्ड कर सकते हैं। एम्फेसिस है, मैस्टेक है, टेक महिंद्रा है, बहुत सारे स्टॉक्स है। निफ्टी आईटी के मैं अगर बात करूं तो आप देखोगे यहाँ पे जैसा मैंने कहा था कि एक रेजिस्टेंस पे हम आ चुके हैं। थर्टी सिक्स थाउजेंड अगर ब्रेक हो जाता है तो एक बड़ा अपसाइड, बड़ा शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिलेगा, जो हमने यहाँ पे देखा था। ये देखिए यहाँ से जब हम ऊपर गए थे तो सीधा यहाँ पे forty, thirty eight thousand, thirty nine thousand के आसपास, तो यहाँ से दोबारा हम तो उसी लेवल पे जा सकते हैं थर्टी नाइन थाउजेंड पे। अब विदाउट वेस्टिंग टाइम मैं बात करने वाला हूँ एच एल के बारे में। एक हमारे दोस्त थे, उन्होंने हम, मुझे पिंग किया था कि एच एल में तो अपसाइड आ गई, आपका प्रेडिक्शन जो है वो थोड़ा सा गलत हो गया। दोस्तों अपसाइड तो आएगी ज़रूर, लेकिन ये जो अपसाइड आ रही है ये एक ट्रैप है और मैं ये बहुत समझदारी से, बहुत रिस्पॉन्सिबली, रिस्पॉन्सिबली मैं आपसे कह रहा हूँ।
लॉन्ग टर्म में इस स्टॉक में कोई दिक्कत नहीं है, लॉन्ग टर्म में एक वैल्यूएशन भी फेयर है, बढ़िया स्टॉक्स है, मोनोपोली है, बहुत ज़्यादा तगड़ा ऑर्डर बुक है। मेरा सबसे फेवरेट स्टॉक है डिफेंस में, इसमें कोई दौरा नहीं है, कोई इसमें डिस्कशन का पॉइंट भी नहीं है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि एचएएल के फंडामेंटल कैसे हैं। लेकिन ये जो कैंडल बना है ना मंथली चार्ट में, आप कहाँ से इसको बुलिश कैंडल मानते हैं मुझे बताइए। अगर आप नहीं मानते, आपको लगता है कि नहीं ये बुलिश कैंडल है, तो आपके सामने दो कैंडल स्टिक के वीडियो है, सिंगल के बाद डबल और ट्रिपल कैंडल स्टिक और उसके बाद कैंडल स्टिक पैटर्न। मेरे हिसाब से जो लोग प्राइस एक्शन को मानते हैं, प्राइस एक्शन को रिस्पेक्ट करते हैं, प्राइस एक्शन के तरीके से अपना एनालिसिस करते हैं, उनके लिए कैंडल स्टिक एक एबीसीडी की तरह है। It's a very very basic thing. ये जिस तरह का कैंडल बन रहा है, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे एचएएल में अभी एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड बन रहा है शॉर्ट टर्म के लिए। मैं शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूँ। सपोर्ट अगर आपको मिलता है तो पहला है पाँच हज़ार पे, लेकिन अगर वो टूटता है तो हम चार हज़ार पाँच सौ पे आते। अगर कहीं पे भी हम चार हज़ार पाँच सौ के नज़दीक आते एचएएल में, यहाँ से पाँच सौ पॉइंट का गिरावट, तो मेरा ये मानना है कि it's a very very great opportunity to buy for long term. अगर आपको लगता है कि मैं अभी भी गलत हूँ तो आप एक काम कर लीजिए, पिछले दो दिन का चार्ट देख लीजिए डेली चार्ट में। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ, ये देखिए यहाँ से अपसाइड में जाने के लिए हमको लगे थे चार दिन, यहाँ से 5600 से 500 पॉइंट कम होने के लिए हमें लगे सिर्फ तीन दिन। तो वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है और मैं अभी भी ये कह रहा हूँ, मेरा ये मानना है दोस्तों कि यहाँ पे अगर आपको बाइंग करना है तो let's wait for the better price. HAL short term में थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो चुका है। अगर आप इन्वेस्टेड है तो पार्शियली प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, अगर आप होल्ड करना चाहते हैं तो होल्ड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एग्रेसिवली बाय करना चाहते हैं तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये सेम चार्ट बना था अदानी में जब हम साढ़े चार हज़ार तक गए थे, सेम चार्ट बना था आईआरसीटीसी में जब हम छः हज़ार पे गए थे, सेम चार्ट बना था बीएसई में जब हम साढ़े तीन हज़ार पे थे, और सेम चार्ट बना था यहाँ से कोरोना में जो अपसाइड आई थी आईटी स्टॉक्स में उन उनमें, और वहाँ से शुरू हुआ एक कंसोलिडेशन। तो ये जो कैंडल है ना दोस्तों, इसको आप देखिए, समझिए, और फिर अगर आपको बाय करना है तो बाय कर लीजिए। मैं अभी भी कह रहा हूँ लॉन्ग टर्म में मेरा सबसे फेवरेट स्टॉक है, लेकिन शॉर्ट टर्म में मैं वेट करूँगा एक बेटर प्राइस का। उसके बाद आता है बेल। बीईएल में भी आपको सेम कैंडल दिख रहा है, ये एचएएल से भी परफेक्ट कैंडल है दोस्तों, और ये इस तरह का हैंगिंग मैन है। और अभी मंथ खत्म, सॉरी मंथ खत्म होने में एक हफ्ते का समय है, और अगर आप देखोगे तो ये जो कैंडल बना हुआ है एक हफ्ते में मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ेगा, लेकिन ये परफेक्ट हैंगिंग मैन कैंडल है। यहाँ से जो भी गिरावट आती है लगभग 275, 280 आप उसको बाय कर सकते हैं। 304 पे अगर आप अभी बाय करोगे तो आप 15 से 20 परसेंट हाई प्राइस पे बाय करोगे। मैं अभी आपसे कह रहा हूँ दोस्तों, डिफेंस में कोई एक छोटा सा न्यूज़ आ सकता है, कोई एक छोटा सा रीज़न मिल सकता है गिरावट के लिए, प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए, और एक थोड़ा सा एक करेक्शन के लिए। तो ये कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन वेट कर लीजिए, थोड़ा सा करेक्शन ड्यू है डिफेंस में। मैं हमेशा बुलिश की बात करता हूँ, बुलिश स्टॉक्स की, मैं हमेशा टारगेट्स की बात करता हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं करेक्शन की बात कर रहा हूँ। एच एल अगर आपको 4500 पे मिल रहा है तो अगले दो साल के अंदर ये स्टॉक वहाँ से आठ या नौ हज़ार तक जा सकता है अगर स्प्लिट नहीं हुआ तो। सिमिलरली बी एल अगर आपको 275 पे मिल रहा है तो 500 का टारगेट बड़े आसानी से आ जाएगा दो साल के अंदर। तो ये मैं बड़े बड़े टारगेट भी आपको दे रहा हूँ, लेकिन मैं अभी भी आपसे कह रहा हूँ इस प्राइस पे आपको बाय नहीं करना है। उसके बाद आता है बी एच ई एल। दोस्तों बी एच ई एल की अगर मैं बात करूँ तो इसमें भी सेम पैटर्न आपको दिखेगा, और साथ में मैं भारत डायनामिक्स की भी बात कर लेता हूँ। बी एच ई एल की अगर मैं बात करूँ तो आप इसका कैंडल देख लीजिए, ये भी आपको B D L sorry same candle आपको दिखेगा। आपको वेट करना है यहाँ से 1400 के आसपास। बी एच ई एल की बात करूँ तो 320 पे मैंने कहा था कि इसको बाय मत करना, 320 315 का शायद इसने आया लगा है, यस 320। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये मैंने कुछ इस तरह का एक स्टॉक बना था, टारगेट फोर एक्स का मैंने दिया था और यहाँ पे मैंने उसे दिया था 120 130 पे। दोस्तों ये बी एच ई एल का जो स्टॉक है इसको मैंने बहुत पहले दिया था सितंबर वन में, और मैंने कहा था कि स्मॉल क्वांटिटी से बाय कर लीजिए, तब ये 134 पे था। उसके बाद ये 120 पे भी आया था, फिर मैंने बाय दिया था। उसके बाद मैंने एक मैसेज भी डाला हुआ है, ये देखिए 16,409 एकड़ का लैंड, फिर मल्टीपल बिजनेसेस, ये ट्रांसपोर्टेशन में, ये बिजनेस में, डिफेंस में, एरोस्पेस, ऑयल गैस और इसरो के साथ भी टाई अप किया हुआ है, पावर में भी है, सब जगह पे ये सेक्टर है। लेकिन हाँ ये इसका प्राइस थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, ये मैंने अभी भी कहा, ये अभी आपसे कह रहा हूँ और ये मैंने पहले भी कहा था जब मैं इसमें सबसे ज़्यादा बुलिश था। लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म के लिए इन स्टॉक्स में कोई खराबी नहीं है, मैं दोबारा कह रहा हूँ, लेकिन अभी आपको इनसे थोड़ा दूर रहना है, वेट कर लीजिए करेक्शन का। हो सकता है करेक्शन आए और शायद दो तीन दिन में कवर अप भी हो जाए। आपको टारगेट सेट करना है बाइंग के लिए और फिर आपको बाय करना है। एच एल का मेरा टारगेट है आठ से नौ हज़ार का, बी बी एल का मेरा टारगेट है कम से कम पाँच सौ का, बी एच ई एल में मेरा टारगेट है चार डिजिट का, मैं ये रिस्पॉन्सिबली कह रहा हूँ, चार डिजिट का मेरा टारगेट है दो साल के अंदर। लेकिन अभी आपको बाय नहीं करना है, आपको थोड़ा वेट करना है। बी डी एल में भी चौदह सौ पे अगर आप बाय करेंगे तो दो हज़ार का टारगेट आसानी से आ जाएगा, लेकिन एक साल लगेगा या उसके पहले आ जाएगा। उसके बाद आखिरी स्टॉक से जिसकी मैं बात करूंगा वो है पारस। पारस का दोस्तों दिक्कत ये है कि इस स्टॉक में आप कैंडल तो आप खुद ही देख लीजिए किस तरह का बना हुआ है, लेकिन मुझे इसका जो प्राइस है वो भी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड लग रहा है अभी इस प्राइस पे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ दोस्तों कि कोई भी स्टॉक जो मैंने दिया हुआ है वो बुरा स्टॉक है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मुझे इसका वैल्यूएशन जो प्राइस टू अर्निंग रेशो है उसमें थोड़ा गड़बड़ लग रहा है और इसमें गिरावट ऑलरेडी आना शुरू हो गया। अब दिक्कत यह है कि ये 1200 का लेवल ना तोड़े, जब तक ये 1200 के ऊपर है तब तक सेफ है। ये जो कैंडल आप वीकली कैंडल देख रहे हैं, ये देखिए ऊपर से पूरा का पूरा जो अपसाइड है वो निगेट हो गया और हम नीचे आ गए। आखिरी स्टॉक जिसकी मैं बात करूंगा वो है जिसको मैंने फरवरी पे दिया था और जहाँ पे किसी का ध्यान नहीं था क्योंकि ये कंसोलिडेशन में चला गया था लगभग यहाँ से दो या तीन महीनों के लिए। 2000 के प्राइस पे मैंने दिया था और मैंने कहा था 2350 की मैं बात कर रहा हूँ, अगर उसे ब्रेक करते तो 3000 बड़े आसानी से आ जाएगा। और अभी अगर आप देखोगे तो ये 3000 नहीं, ये 4000 पे चला गया। लेकिन कैंडल देख लीजिए, ये कैंडल काइंड ऑफ आपको शूटिंग स्टार नहीं कहूँगा मैं, एक ग्रेवस्टोन डोजी कह लीजिए। ये वीकली कैंडल जो बना हुआ है, हो सकता है यहाँ से 3500, 3400 पे आए और फिर कंसोलिडेट करे और फिर ऊपर जाए, तब यहाँ पे एक अच्छा खासा रिवॉर्ड मिल रहा है। 2000 से लेके 4000 तक बहुत जल्दी ये ऊपर चला गया है, तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन, थोड़ा सा ब्रेक ले सकता है, and it's a good thing. Correction आता है तो अच्छी बात है। और दोबारा माझगांव डार्क सॉरी माझगांव डॉक में जो टारगेट है वो रिज्यूम हो जाएंगे और हम अपसाइड की तरफ इस स्टॉक को जाते हुए देखेंगे। दोस्तों अच्छे स्टॉक्स आपको देना, आपका पैसा बनाना मेरा काम है, मैं जानता हूँ मेरी ड्यूटी है और उन स्टॉक्स में मैंने भी इन्वेस्ट किया हुआ है, लेकिन अच्छे स्टॉक्स को अच्छे प्राइस पे बाय करना ये ज़्यादा ज़रूरी है। और ये भी मेरा काम है आपको बताना कि यहाँ पे एग्रेसिवली बाय मत कीजिए। आप टीवी चालू करोगे तो आपके सामने आ जाएगा कि ये न्यूज़ है, इसको बाय कर लीजिए, जल्दी जल्दी बाय कर लीजिए, मौका चला जाएगा। हम भी बाय कर रहे हैं, बड़े बड़े टारगेट खुल रहे हैं, बड़े बड़े ब्रोकिंग हाउस ने बड़े बड़े टारगेट दिए हुए। दोस्तों बड़े लोगों को निकलना भी है, अपना प्रॉफिट भी बुक करना है, तो वो ऑब्वियसली हाई प्राइस पे लेके जाएंगे, फिर उसे थोड़ा सा डंप कर देंगे और फिर नीचे सस्ते प्राइस पे बाय करेंगे। आपको उनकी तरह सोचना है, बाकी आपकी मर्जी है दोस्तों, आप बाय करना चाहते कर सकते हैं। That's it for today, thank you so much guys and thank you for your time.